तो आसादे एक महत्वपुन समाचार सामय आविरा आचे अमदावाथी जया जमिन मा फिन निकलवा बाबते जे मामलो सामय आवे होतो अने त्याने लेईने क्या आक कुत हुल सर्जाए चुकी होतू रहीशों मा खासकरी ने त्याना स्थानीकों मा मेट्रों नी जे कामकरी च चुके आद तमाम सवालों नी वच्चे कामगरी और कारवाही पन करवा मावी पुलिस और एमसी से इंफोमिशन मिली कि सारंगपूर एरिया में एक मिस्टर शेख हैं उनके घर के ग्राउंड फ्लोर एरिया में से कुछ लिक्विड बहार निकल रहा है हम लोगों ने अपनी टीम इमिजेटली वहाँ पर डिप्यूट की और वहाँ पर हम लोग की टरनल बोरिंग मशीन उस एरिया के नीचे से पास हो रही थी जब भी टरनल बोरिंग मशीन हम लोग चलाते हैं तो सॉयल को सौफ्टन करने के लिए एक स्पेशल केमिकल फूम जिसमें की बेंटोनाइट होता है थोड़ा उसको हम लोग फॉंप करते हैं जिससे की टरनल बोरिंग मशीन असानी से सॉयल को रिमूप कर सके और स्लरी के फ बोर या hand pump बगर तो नहीं है. क्योंकि अगर कोई भी बोर या hand pump होता है तो उसको पहले ब्लॉक कर देना पड़ता है. Otherwise उस hole के थू यह liquid बाहर आ सकता है. इस area में कोई भी जो भी थे उनको या तो ब्लॉक कर दिया गया, मगर इस particular घर में ऐसी कोई information नहीं थी. जब हमारे लोगों ने साइट पे देखा तो ये पाया कि दिवार और फ्लोर के एक कॉर्णर में से लिक्विट बाहर आ रहा था तो उन घर वालों को भी नहीं पता था कि नीचे कोई ऐसा होल है या पाइप है जो की 15 मीटर नीचे हमारे टनल से कनेक्ट हो गया और वो पैसेज मिलने की वज़े से उस एरिया में से लिक्विट बाहर आने लगा रात में ही हम लोगों ने अपनी टीविए मशीन को रोक के वो लिक्विट पूरा बाहर जब निकल गया तो अभी हमारा होल जो है उसको ब्लॉक करने का प्रोसेस चल रहा है रात को करीब बारा लोग जो रहते थे उनको वहां से रिक्वेस्ट किया गया कि आप शिफ्ट कर लीजे उनके शिफ्टिंग का कॉस्ट हम लोग वियर करेंगे और वो लोग फस्ट फ्लोर पे रहते हैं ग्राउन फ्लोर पर शॉप है तो वो लोग आज रात को या कल सुब खोक्रा में जो हुआ था वो एक सिंखोल था मतलब उसमें लिक्विड मनलब जमीन भुआ की तरह नीचे बैठ गई थी जब खोक्रा में इंसिडेंट हुआ था लिक्विड आने का इस तरीके का पहला इंसिडेंट है चूँकि एमदबाद में ओल्ड सीटी में बहुत जगा और बोरवेल्स हैं घरों में तो हम लोगोंने नॉर्मली काफी इंफोर्मेशन कलेक्ट की है और जहां जहां पर है उनको हम लोग ब्रॉक करने के बाद ही टीवियम चलाते हैं अगर कोई इंफोर्मेशन नहीं मिली जैसे ये पटिकुलर केस में घर के अंदर कोई इंडिकेशन नहीं है कि कोई बोर्वेल है मिस्टर शेक की फैमिली को भी नहीं पता था और फ्लोर और दिवार के बीच में से ये लिक्विड बाहर आ रहा था जो की कोई गैप रहे गया या नीचे की सॉयल रबल से बनाई हो प्रॉपरली फाउंडेशन नहीं बनाया हो इस वज़े से बाहर आया पर हम लोग एक बार फिर से पूरा प्रिकॉशन लेते हुए काम करेंगे और उम्मीद करते हैं कि ऐसी तकलीफ आगे फिर नहीं आईगी अभी एलेंटी जिस एरिया में काम कर रही है अभी तक वो रेलवेय यार्ड में ही काम कर रही थी अभी तक एफकॉन ने करीब 800 मीटर करीब टरनल बोरिंग की है और उसमें किसी भी रेसिजेंशल एरिया में से पास नहीं हुआ इसलिए फिलहाल कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई है बाकी शहरों में भी जहां जहां टरनल बोरिंग मशीन काम करती है एकाद इंसिडेंट ऐसे जरूर होते हैं तो इस नौट सम्थिंग की एफ कॉन कंपनी से ही रिलेटेड ये इशू है ये कहीं भी आ सकता है डिपेंडिंग अपॉन वहां पे इंफर्मेशन हमारे पास अवेलेबल है या नहीं है मगर चूंकि इस एरिया में दो इंसिडेंट हो चुके हैं तो जो बाकी रिमेनिंग पॉर्शन है उसको एक बार फिर हम लोग और अच्छे से दिखाने के बाद काम शुरू कराई है अभी तक उसकी कोई कंफर्मिशन नहीं मिली